नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं मराठा साम्राज्य। इस रिवीजन मोड क्लास में हम लोग जो फर्स्ट वीडियो देखे थे, फर्स्ट में आधुनिक भारत स्टार्ट किए थे, फर्स्ट में था यूरोपीय कंपनी का आगमन, फिर हम लोग ने देखा था सेकेंड इसका कौन सा पार्ट था, तो सेकेंड था मुगल कालीन, उत्तर मुगल कालीन वंश था। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं मराठा साम्राज्य। ये वीडियो काफ़ी लंबी होने जाएगी, ऑलमोस्ट एक घंटा तो प्लस हो जाएगा, कोई बात नहीं, अपनी कुर्सी के पेटी बांध लीजिए क्योंकि वीडियो लंबे होने वाली हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग मराठा साम्राज्य को। मराठा साम्राज्य आधुनिक भारत के इतिहास में, आधुनिक भारत के इतिहास में अगर देखा जाए तो मराठा ने सबसे अधिक और महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था दक्कन के क्षेत्र में। हालांकि जो मराठा साम्राज्य का विस्तार था वो कहाँ से कहाँ था, और वो देखिए कर, नीचे कर्नाटक से लेकर ऊपर मध्य प्रदेश तक का ये पूरा एरिया को कवर किया गया था इसके समय में। और शिवाजी के समय इन लोगों ने मुगलों को सबसे अधिक क्या चुनौतियां दिया था। तो शिवाजी के समय इन लोगों ने, मराठों ने सबसे अधिक जो चुनौती प्रस्तुत किया किसे, औरंगजेब को प्रस्तुत किया था, अर्थात मुगलों को। पूना जैसे छोटे से जागीर से उठकर शिवाजी, पूना जैसे, पूना जैसे छोटे से एक जागीर से उठकर शिवाजी ने मराठा साम्राज्य का निर्माण किया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इतिहास में मराठवाड़ा कहा गया और इस मराठा साम्राज्य को क्या कहा गया इतिहास में, मराठवाड़ा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इतिहास में से मराठवाड़ा कहा गया। उस समय मराठवाड़ा का क्षेत्र संपूर्ण महाराष्ट्र के साथ साथ मध्य प्रदेश और कर्नाटक के कुछ भाग तक क्या विस्तारित था, अर्थात शामिल था। इसके अंतर्गत हम लोग निम्नलिखित तथ्यों का अध्ययन कर सकते हैं। क्या क्या पढ़ेंगे तो देखिए, तो हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे इसका स्रोत। इसका स्रोत हमें कहाँ से इसका जानकारी प्राप्त होती है, तो मराठों, मराठों के बारे में जानकारी के लिए हम लोग के पास कई महत्वपूर्ण स्रोत हैं जिसका संक्षिप्त, संक्षिप्त में वर्णन दिया गया है। तो देखते हैं कौन कौन सा सोर्स है। तो देखिए पहला, फर्स्ट क्या है, सभासद। यह दरबारी क्या इतिहासकार था, यह दरबारी इतिहासकार था जिन्होंने शिवाजी की जीवनी लिखा है जिसका नाम बखर है। तो शिवाजी के जो जीवनी लिखा गया है उसका क्या नाम है, बखर। ये किसके द्वारा, सभासद के द्वारा, जो दरबारी इतिहासकार था शिवाजी का। नेक्स्ट देखेंगे, इस पुस्तक से शिवाजी के उपलब्धियों के साथ साथ मराठा के बारे में भी जानकारी मिलता है। फिर दूसरा जो हमें स्रोत है वो क्या है, दूसरा जो स्रोत मिला ये खफी खां। ये खफी खां कौन था, तो ये देखिए औरंगजेब के समय के प्रसिद्ध विद्वान थे जिन्होंने मुंतखब उल लुबाब। तो खफी खां ने क्या लिखा है? मुंतखब उल लुबाब नामक पुस्तक लिखा है। इसने शिवाजी को शैतान का चतुर बेटा कहा है। तो शैतान का चतुर बेटा शिवाजी को किसने कहा है? तो ये कहा है खफी खां ने कहा है। और इसके द्वारा जो पुस्तक लिखा गया है कौन क्या है? मुंतखब उल लुबाब है। तो इसने शिवाजी को शैतान का चतुर बेटा कहकर संबोधित किया है। औरंगजेब ने शिवाजी को पहाड़ी चूहा कहा है। तो औरंगजेब ने शिवाजी को क्या कहा है? पहाड़ी चूहा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब है नेक्स्ट है ग्रांट डफ। इस विद्वान ने मराठा पर शोध का कार्य किया। तो मराठा पे जो रिसर्च वगैरह जो किया है, ये कौन सा वैज्ञानिक था? ये विद्वान था ग्रांट डफ किया। और मराठों का इतिहास नामक पुस्तक की रचना किया, जिसमें विस्तार पूर्वक भी उल्लेख किया गया है। तो ग्रैंड डफ के द्वारा मराठा पे एक रिसर्च करके पूरा एक बुक लिखा गया है, तो इसमें काफी विस्तार पूर्वक इसका उल्लेख किया। कौन? ग्रांट डफ। नेक्स्ट है समर्थ रामदास। तो यह शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। तो समर्थ रामदास शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है दस बोध। तो इनकी जो क्या है, इनके द्वारा जो लिखे गए प्रसिद्ध पुस्तक है उनका क्या नाम है? दस बोध। याद रखिएगा किसके द्वारा? समर्थ रामदास के द्वारा, जो शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। आगे बढ़ेंगे। इन्हीं के प्रेरणा स्रोत, इन्हीं के प्रेरणा स्रोत शिवाजी ने इतने विशाल साम्राज्य का निर्माण किया था। तो समर्थ रामदास उनके जो आध्यात्मिक गुरु थे, उन्हीं से प्रेरणा उनको मिला और इतने बड़े साम्राज्य की स्थापना करी। और हमारे जीवन में भी सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट अगर होता है तो सबसे ज़्यादा किनका इम्पोर्टेंट होता है, रोल होता है, जो हमारे क्या व्यक्तित्व से लेके आगे जीवन में हर जगह उनका क्या एक मार्गदर्शन मिलता है। जैसे हमारे शिक्षक होंगे, माता पिता के बाद जो सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाते हैं वो हमारे शिक्षक ही होते हैं। तो आ, आपके शिक्षक डिपेंड करता है क्या वो आपको किस रूप में आपको ढालना चाहते हैं, तो काफ़ी हद तक उनका योगदान होता है किनका, शिक्षक। तो इसीलिए शिक्षक को राष्ट्र निर्माता भी कहा जाता है। तो चलिए, शिवाजी के संदर्भ में रामदास का प्रसिद्ध कथन, उठो शिवाजी अब समय आ गया। तो शिवाजी के संदर्भ में एक रामदास का एक प्रसिद्ध कथन है, तो उसमें रामदास कह रहे शिवाजी को, उठो शिवाजी अब समय आ गया है, गो ब्राह्मण की रक्षा करो और मारवाड़ा साम्राज्य का निर्माण करो। ये प्रसिद्ध कथन किसके द्वारा? रामदास के द्वारा दिया गया था शिवाजी को क्या मोटिवेट करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अब देखेंगे हम लोग बाजीराव प्रथम के बारे में देखते हैं थोड़ा। यह सबसे प्रसिद्ध पेशवा थे। इन्होंने हिंदू पद पादशाही बाजीराव प्रथम, इन्होंने हिंदू पद पादशाही की रचना किया था। ये भी पॉइंट याद रखिएगा, हिंदू पद पातशाही की रचना किसने किया? तो बाजीराव प्रथम ने किया है। बाजीराव मस्तानी मूवी है, काफी शानदार मूवी है, और आप लोग नहीं देखें तो देखिएगा, अच्छा लगेगा। तो चलिए आगे देखते हैं, जिससे मराठाओं के बारे में जानकारी मिलता है। तो देखिए, यह सबसे प्रसिद्ध पेशवा था, इन्होंने हिंदू पद पातशाही की रचना किया था, जिसे मराठाओं के बारे में सबसे अधिक जानकारी प्राप्त होता है। हिंदू पद पातशाही की स्थापना शिवाजी ने किया था। तो रचना तो कौन किया था? रचना ये देखिए, बाजीराव प्रथम ने हिंदू पद पातशाही की रचना किया था, जिससे मराठा के बारे में जानकारी मिलती है। जबकि हिंदू पद पदशाही पदशाही की जो स्थापना शिवाजी ने किया था और इसको विस्तार करने का श्रेय जो सबसे ज्यादा जो श्रेय जाता है किनको? बाजीराव प्रथम को दिया जाता है। स्टार्ट जो इसके देखा जाए तो शिवाजी ने इसका स्थापना करता है हिंदू पद पातशाही का, जबकि इसका विस्तार कौन कर देता है? बाजीराव प्रथम। मराठों के उदय के कारण, तुम देखिए मराठा साम्राज्य के उदय के क्या क्या कारण था, क्योंकि कुछ कारण के वजह से ही कोई इतना बड़ा साम्राज्य का स्थापना होता है। तो इसमें क्या, कोई भी साम्राज्य का स्थापना होने में बहुत सारा फैक्टर उसमें काम करता है। और शिवाजी जैसे महान शासक ने इस काफी बखूबी देखा जाए तो मराठा, मराठा साम्राज्य को एक काफी आगे लेके गए। तो देखिए मराठा के उदय के कारण, मराठों के उदय के महत्वपूर्ण कारण निम्नलिखित है। एक तो हो गया भौगोलिक कारक, क्योंकि मराठा क्या वहाँ पे देखा जाए क्या पहाड़ी बीच में वहाँ था, महाराष्ट्र के क्षेत्र में, तो ये गोरिल्ला युद्ध भी यहाँ से काफ़ी युद्ध होता है मराठों के द्वारा, शिवाजी के द्वारा किया जाता है। फिर बाजीराव प्रथम द्वारा गोरिल्ला युद्ध पद्धति होता है, तो उसका भौगोलिक कारण का भी वो सिग्निफिकेंट होता है, उसे फायदा होता है मराठों को। तो देखिए गोरिल्ला युद्ध प्रणाली का जनक मलिक अंबर को माना जाता है। तो गोरिल्ला युद्ध प्रणाली का जनक तो माना जाता है कौन? मलिक अंबर। और इसके बाद शिवाजी और बाजीराव प्रथम ने इसको अधिक विकसित किया है। तो जनक तो हो गया गोरिल्ला युद्ध को कौन? मलिक अंबर। लेकिन शिवाजी और बाजीराव प्रथम ने इसे काफी विस्तार तक आके विकसित करके और आगे ले गया। तो ये दूसरा कारण हो गया। तीसरा क्या कारण था इसका साम्राज्य का स्थापना होने में? तो देखिए औरंगजेब की, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति। तो औरंगजेब ने कई सारी ऐसी नीतियां अपनाई जिसमें हिंदू विरोधी उसमें नीतियां थी, तो इस ये भी एक कारण बना। फिर है भक्ति आंदोलन का प्रभाव। भक्ति आंदोलन आप लोग जब पढ़ेंगे, हम लोग जब देखेंगे भक्ति आंदोलन के बारे में। भाषा एवं साहित्य का योगदान, तो भाषा एवं साहित्य का भी योगदान था। फिर है शिवाजी का व्यक्तित्व। अब हम लोग देखेंगे शिवाजी के व्यक्तित्व के बारे में।
तो शिवाजी का प्रारंभिक जीवन देखा जाए सोलह सौ सत्ताईस से लेकर सोलह सौ अस्सी तक इनका रहा समय। तो शिवाजी का जन्म कब होता है? 20 जनवरी 1627 में। तो 20 जनवरी 1627 में इस महान शासक का जन्म होता है। कहाँ होता है वो भी देखेंगे। ये होता है कहाँ? शिवनेर के किला में होता है। जन्म स्थल पूना के समीप शिवनेर दुर्ग में। पिता का नाम, शिवाजी के पिताजी का क्या नाम था? शाहजी भोसले। और माँ का नाम जीजा बाई। और सतेली माँ का नाम क्या था इनका? तुकाबाई मोहिते। तो शिवाजी का जो जन्म होता है 20 जनवरी 1627 में, उनका जन्म स्थान कहाँ होता है? जन्म स्थल है पूना के समीप शिवनेर दुर्ग में। और पिता का नाम शाहजी भोसले, माँ का नाम जीजाबाई, सतेली माँ का नाम तुकाबाई मोहिते और पुत्र का नाम संभाजी। और दादाजी का नाम कौन देव। और दादाजी इनके क्या थे? इनके राजनीतिक गुरु और संरक्षक भी कौन देव भी इनके दादाजी थे। देखिए, राजनीतिक गुरु और संरक्षक कौन देव, धार्मिक गुरु का नाम समर्थ रामदास और पत्नी का नाम साई बाई निम्बला निम्बलकार, साई बाई निम्बलकार, निम्बालकार इनके पत्नी का नाम है। चलिए आगे देखते हैं। शिवाजी का जन्म शिवनेर दुर्ग में हुआ था, जिसमें शिवनेरी देवी का मंदिर स्थित है। तो उस शिवनेर दुर्ग में शिवनेरी देवी का मंदिर स्थित था, जिनके नाम पर इनका नाम क्या पड़ गया? शिवाजी रख दिया गया। इनके पिता शाहजी भोसले पूना के जागीर क्या जागीरदार थे? जागीरदार थे कहाँ? पूना के इनके पिताजी। और तुकाबाई मोहिते के साथ रहते थे। तो वे पूना में तुकाबाई के साथ रहते थे, जो तुकाबाई मोहिते, जो इनकी कौन थी? सतेली माँ थी। परिणाम स्वरूप शिवाजी का अधिकांश जो समय है, इस वजह से उनका जो बचपन उनके अपनी माँ के साथ बीतता है। तो आगे चलते हैं। और शिवाजी के व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव, तो शिवाजी के व्यक्तित्व पर जो सबसे अधिक प्रभाव माँ जीजाबाई का ही था। और दूसरा व्यक्ति उनके कौन थे? तो दूसरा व्यक्ति थे उनके दादाजी। बचपन में देखा जाए तो कौन? कि माँ सबसे ज्यादा वो माँ का क्या माँ के साथ रहे, माँ से उनको काफी क्या उनका प्रभाव मिला कि देखा जाए तो सबसे अधिक जो प्रभाव उनके बचपन में जो मिला उनके माँ से मिला है और उनके दादाजी से। फिर आगे जाकर समर्थ रामदास जो उसके आध्यात्मिक गुरु होते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। अब है शिवाजी का विवाह। तो शिवाजी का विवाह 1640 ईस्वी में हुआ था। तब उनके पिता पूना की जागीर शिवाजी को सौंप दिया। तो शिवाजी का विवाह होता है 1640 में। फिर इनके पिता शिवाजी को पूना के जागीर सौंप देते हैं और शिवाजी ने अपनी प्रारंभिक कार्यस्थली मावल प्रदेश को बनाया। इन्होंने शासक बनने के बाद दुर्ग जीतना का प्रयास शुरू कर दिया। जैसे ही अब शासक ये बने पूना के जागीरदार, और फिर ये शुरू कर देते हैं अपना क्या दुर्ग जीतना अपने आसपास के, फिर वो आगे बढ़ाते चले जाएंगे। शिवाजी ने सर्वप्रथम, तो शिवाजी ने सर्वप्रथम 1644 में बीजापुर से तोरण का किला छीन लिया, अर्थात जीत लिया। तो शिवाजी ने 1644 ईस्वी में क्या बीजापुर से तोरण का किला छीन लिया। तो पहला हो गया क्या तोरण का किला, याद रखिएगा 1644 में। फिर है 1648 में इन्होंने जावली का किला और, तो 1648 में जावली का किला और 1656 में पुरंदर का किला को भी जीत लिया। तो प्रथम कौन जीता है? तो प्रथम जो किला जीता गया है कब? बीजापुर से तोरण का किला, दूसरा 1648 में जावली का किला और 1656 में पुरंदर का किला इन्होंने जीत लिया। जावली का किला सैन्य दृष्टिकोण से सबसे महत्वपूर्ण था और जो जावली का किला था वो सैन्य दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण था। शिवाजी ने तोरण किला से लगभग 5 किलोमीटर की दूरी पर रायगढ़ नामक किला का निर्माण कराया था। तो तोरण से 5 किलोमीटर, जो तोरण का किला है वहां से 5 किलोमीटर की दूरी पर एक रायगढ़ किला का स्थापना करता है। कौन? शिवाजी करते हैं और फिर उसी को अपना राजधानी भी बनाते हैं। दो देखिए, शिवाजी ने रायगढ़ में अपनी राजधानी 1656 में स्थापित किया है। तो राजधानी स्थापित कब और राजधानी कब स्थापना किए थे ये? 1656 में रायगढ़ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिवाजी ने जब अपने क्षेत्र का विस्तार करना शुरू किया, पड़ोसी राज के साथ साथ मुगलों से भी संघर्ष हुआ, तब सैन्य अभियान किया गया, जिसका संक्षिप्त वर्णन निम्नलिखित है। तो जैसे जैसे उनका क्या विस्तार होने लगा सैन्य अभियान में, उसी बीच में ये सैन्य अभियान करेंगे। किसके साथ? तो मुगलों के साथ। कि उस समय मुगल ही था एक, देखा जाए तो, पर जो पावरफुल था और यही टक्कर उनसे लेना जरूरी था। तो देखिए इसमें आता है अफजल खां की हत्या। तो सोलह सौ क्या उनसठ में अफजल खां की हत्या शिवाजी ने कर देते हैं। देखिए शिवाजी ने बीजापुर से दुर्ग को छीन लिया था। तो सोलह जो बीजापुर, तो शिवाजी ने क्या बीजापुर से दुर्ग को छीन लिया था और बीजापुर के सेनापति, तो बीजापुर के जो सेनापति कौन थे? हम्म, बीजापुर के सेनापति अफजल खान ने अभियान किया और बीजापुर के जो सेनापति थे अफजल खां, उसने क्या कर दिया, अभियान कर देता है, शिवाजी की तरफ बढ़ता है। और इस क्रम में पंढरपुर, पंढरपुर, पंढरपुर में विठोबा मंदिर को तोड़ दिया और इसने अपना दूत कृष्ण जी भास्कर राव को शिवाजी के पास भेजा। तो अफजल खान ने अपना दूत कृष्ण जी भास्कर राव को शिवाजी के पास भेजा, जिसने षड्यंत्र के, षड्यंत्र के बारे में शिवाजी को बता दिया। परिणाम स्वरूप पार नामक स्थान पर शिवाजी ने अपने बघ नख से अफजल खां की हत्या कर दिया। यह बहुत बड़ी विजय थी और शिवाजी मराठवाड़ा के क्षेत्र के नायक बन गए। तो अफजल गुरु है क्या, अब जो सॉरी अफजल गुरु कहते हैं <laughs> अफजल खां, अफजल खां की हत्या, अफजल खां की हत्या सोलह सौ उनसठ में शिवाजी ने कर दिया। इसमें होता है क्या, अफजल खां क्या करता है, वो शिवाजी को बुलाता है एक मीटिंग के लिए। तो देखा जाए तो क्या उसका एक षड्यंत्र होता है, वो चाह, वो चाह रहा था शिवाजी किसी तरह उसके झांसे में आ जाए और उसको वहाँ हत्या कर दिया जाएगा। लेकिन इसके बारे में, इस षड्यंत्र के बारे में कौन बता देता है, तो देखिए कृष्ण जी भास्कर राव को शिवाजी के पास भेजा, जिसने षड्यंत्र के बारे में बता देता। और जब शिवाजी जा रहे होते हैं कहाँ, उस अफजल खां के पास, तो उसके जो एक सेनापति है उसी के अंदर एक होते हैं, उनको बोलते हैं नहीं देखिए अगर आप जा रहे हैं अफजल खान, उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता है उस पर, तो आप क्या कीजिएगा अपने सेफ्टी के लिए कुछ ना कुछ तो लीजिए। एक छोटा सा पिन के फॉर्म एक बक नक, बग क्या बग नख होता है, बाघ का नख उंगली ऐसे समान, तो वो पहन के ऐसे पूरा सीना चीर देता है, उसका पूरा पेट फाड़ देता है, किसका, अफजल खां को शिवाजी। तो उस समय बोलते हैं और शिवाजी वो लेके फिर जाते हैं। जैसे उस पर अटैक क्या शिवाजी पे अटैक करने अफजल खां आ-, आता है तो ये शिवाजी भी अपना क्या रक्षा में उसको पेट फाड़ के उसका हत्या कर देता, जो कि इससे वो काफ़ी फेमस हो जाते हैं, नायक हो जाते हैं, क्योंकि अफजल खां काफ़ी कद कट्ठा में क्या कद कट्ठा उनका क्या शरीर भी काफ़ी बड़ा था। शिवाजी का उनके सामने हम देखने में अगर ल-, लग रहे थे छोटे, लेकिन लड़ाई जो क्या होता है आकार से नहीं होता, हौसलों से लड़ा जाता है। चलिए, आपके पास कितना भी बड़ा हथियार क्यों नहीं हो जाए, अगर आपके पास हौसला नहीं है तो आप कोई भी लड़ाई नहीं जीत सकते। तो ये क्या होता है, जैसे ही इस विजय को सबसे बड़ा विजय क्या घोषित किया गया और जिससे मराठवाड़ा के क्षेत्र में ये नायक बन गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोलह सौ उनसठ में हो गया अफजल खां का हत्या। फिर है शाइस्ता खां। शाइस्ता खां कौन था? तो ये था औरंगजेब के मामा।
शाइस्ता खां पर आक्रमण सोलह में। यह औरंगजेब के मामा थे। इनके शिविर पर शिवाजी ने गोरिल्ला युद्ध पद्धति को अपनाते हुए आक्रमण कर दिया। शाइस्ता खां पराजित हुआ, तब औरंगजेब ने दक्षिण भारत से हटाकर इसे बंगाल भेज दिया। किसे? तो शाइस्ता खां को। फिर आता है सूरत की लूट सोलह में। सूरत सूरत की लूट होता है। तो यह यह एक औद्योगिक नगर था जिस पर मुगलों का नियंत्रण था। अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए शिवाजी ने सूरत को क्या लूटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कब? तो सूरत का जो लूट होता है सोलह में किया जाता है शिवाजी के द्वारा। फिर है पुरंदर की संधि। तो देखिए पुरंदर की संधि सोलह में। यह संधि शिवाजी और जय सिंह के बीच संपन्न हुआ। पुरंदर की संधि किसके किसके बीच हुआ? तो ये शिवाजी और जय सिंह के बीच होता है। जय सिंह मुगलों की तरफ से संधि में शामिल हुए थे। इस संधि इस संधि में देखते हैं आगे। तो इस संधि के अनुसार तेईस किला, इस संधि के अनुसार तेईस किला शिवाजी ने मुगलों को दे दिया, जिसकी आमदनी चार लाख हुन था और बारह किला शिवाजी के पास सुरक्षित बच गया, जिसकी आमदनी आमदनी कितना था? आमदनी एक लाख हुन था। इस संधि के द्वारा एक दूसरे को सहायता देना, एक दूसरे पर आक्रमण नहीं करना शामिल किया गया था और साथ ही साथ संभाजी को पांच हजार का पांच हजार का मनसब भी दिया गया मुगलों के द्वारा। तो पुरंदर की संधि शिवाजी और जयसिंह जयसिंह के बीच होता है। फिर आता है आगरा की यात्रा। तो आगरा की यात्रा शिवाजी कब करते हैं? सोलह में। और सोलह में एक और घटना है, क्या? तो सिख सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ? कब हुआ था? सोलह में हुआ था, पटना सिटी में। तो देखिए आगरा की यात्रा सोलह में जयसिंह के अनुरोध पर शिवाजी ने आगरा की यात्रा किया। औरंगजेब ने राज दरबार में शिवाजी को भी पांच हजार का मनसब प्रदान किया, अर्थात उनके पुत्र को भी यही श्रेणी में रखा गया। तो देखिए इनके पुत्र को भी पांच हजार का मनसब दिया और शिवाजी को भी दिया, जो कि अच्छा बात नहीं है, पिता है तो थोड़ा ज्यादा होना चाहिए था ना। देखा जाए तो क्या ये बेइज्जत करने के देखा जाता है, इनडायरेक्ट रूप से बेइज्जत किया जा रहा था। तो देखिए अर्थात उनको भी पुत्र की श्रेणी में शामिल कर दिया। नाराज होकर शिवाजी ने औरंगजेब को विश्वासघाती सबसे संबोधित कर दिया। परिणाम स्वरूप औरंगजेब ने शिवाजी, उनके पुत्र संभाजी और उनके चार हजार समर्थकों को गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया।
आगे देखते हैं, शिवाजी और संभाजी दोनों को दोनों को आगरा के जयपुर भवन में कैद कर दिया गया। तो इसके अनुसार क्या होता है, तो शिवाजी और संभाजी दोनों को आगरा में जयपुर भवन में कैद कर दिया। फिर होता है सूरत का दोबारा लूट। फिर वहां शिवाजी किसी तरह निकल के उनके चंगुल से निकल जाता है, औरंगजेब के चंगुल से भाग जाते हैं वहां से किसी तरह। अब देखिए सूरत का दोबारा लूट होता कब? सूरत का दोबारा जो लूट होगा 1670 में। आगरा से निकलकर शिवाजी ने चार सालों में अपने खोए हुए सभी क्षेत्रों के साथ अन्य दुर्ग को भी जीत लिया और इसी क्रम में सूरत को दोबारा लूटा गया। शिवाजी को राजा की उपाधि औरंगजेब ने दिया। तो शिवाजी के जो राजा की उपाधि किसने दिया? तो ये औरंगजेब देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राज्याभिषेक, अब हम लोग देखेंगे शिवाजी के राज्याभिषेक 1674 में। तो शिवाजी ने अपनी राजधानी रायगढ़ में अपना राज्याभिषेक संपन्न कराया। तो शिवाजी ने अपनी जो राजधानी थी रायगढ़ में, वहीं पे अपना राज्याभिषेक संपन्न कराया। काशी बनारस, मतलब बनारस के जो प्रसिद्ध विद्वान पंडित थे गंगा भट्ट या विश्वेश्वर ने शिवाजी का राज्याभिषेक संपन्न कराया। इस अवसर पर शिवाजी ने कई उपलब्धियों को धारण किया, जैसे छत्रपति, गौ ब्राह्मण प्रतिपालक, हैंदव हैंदव धर्म उद्धारक, मराठा कुल भूषण, मराठा कुल बतंभा। तो ये सब उनको उपाधि धारण किया गया इस अवसर पर। अब है कर्नाटक। तो देखिए कर्नाटक और सोलह यह शिवाजी का अंतिम सफल अभियान था। तो कर्नाटक का जो अभियान था सोलह में, यह शिवाजी का सबसे अंतिम सफल अभियान था। हैदराबाद के मदन्ना एवं अकन्ना नामक भाइयों के सहयोग से इनका अभियान सफल रहा। तो मदन्ना और अकन्ना नामक दो भाई था जिसके सहयोग से ये कर्नाटक का अभियान क्या होता है, सफल होता है। अब देखिए 1680 में शिवाजी की मृत्यु हो गई, तब छत्रपति के रूप में संभाजी को नियुक्त किया गया। तो 1680 में शिवाजी की मृत्यु हो जाती है। फिर कौन आते हैं? तो उनके पुत्र बनते हैं संभाजी छत्रपति। अब थोड़ा हम लोग देखेंगे शिवाजी के प्रशासन किस समय में कैसा कैसा प्रशासन था। देखिए शिवाजी का प्रशासन, शिवाजी के प्रशासन को मराठा मराठा प्रशासन भी कहा जाता है। शिवाजी संगठनकर्ता, कुशल नेतृत्वकर्ता और महान प्रशासक थे। इनके बाद बाजीराव प्रथम को कुशल प्रशासक माना गया है। तो शिवाजी के बाद अगर कोई मराठा साम्राज्य में अगर आके अच्छे एक प्रशासन बना, एक महान, तो वो कौन? बाजीराव प्रथम ही था शिवाजी के बाद ही।
अध्ययन की सुविधा के लिए हम लोग इसको दो भाग में पढ़ेंगे इस प्रशासन व्यवस्था को। तो एक है केंद्रीय प्रशासन। तो देखिए केंद्रीय प्रशासन का कैसा व्यवस्था था, तो इसमें एक होता था जो सबसे सर्वोच्च ऊपर था शासक। इस प्रशासनिक व्यवस्था में शिवाजी सर्वोच्च अधिकारी थे। यह व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका का भी सर्वोच्च अधिकारी तो थे। आगे मंत्री परिषद। प्रशासन में शिवाजी को सहयोग करने के लिए सचिवालय के स्तर का मंत्री परिषद मंत्री परिषद गठित किया गया था, जिसको हुजूर दफ्तर कहा गया। तो मंत्री परिषद को क्या कहा गया? हुजूर दफ्तर। इस मंत्री परिषद में आठ सबसे प्रमुख मंत्री थे, जिनको अष्ट प्रधान कहा गया। तो अष्ट प्रधान तो याद रखिएगा ये शिवाजी के प्रशासन से संबंधित है, एक मंत्री परिषद का आठ सदस्य। तो अष्ट प्रधान शिवाजी के राज दरबार में रहते थे। अष्ट प्रधान का वर्णन निम्नलिखित है। देखिए अष्ट प्रधान कौन कौन है देखते हैं। शब्दावली इधर अर्थ हो गया। तो पेशवा, तो अष्ट जो अष्ट प्रधान था उसमें एक पेशवा का पद था जो प्रधानमंत्री था। फिर है सुमंत विदेश मंत्री, अमात्य वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर, सरे नौबत, तो सरे नौबत सेनापति, बकयान विस, बाकयान विस, तो बाकयान विस क्या है? तो गृह मंत्री या गुप्त गुप्तचर विभाग का प्रधान। फिर है चिटनिस, चिटनिस यह क्या है? राजकीय पत्र व्यवहार देखने वाला अधिकारी। तो पेशवा प्रधानमंत्री, सुमंत विदेश मंत्री, आमात्य वित्त मंत्री और सरे नौबत क्या हो गया? सेनापति। और बाकयान विश गृह मंत्री गुप्तचर विभाग का प्रधान। और चिटनिस क्या हो गया? राजकीय पत्र व्यवहार देखने वाला अधिकारी। और पुरोहित धार्मिक मामलों का अधिकारी और न्यायाधीश न्याय करने वाले अधिकारी। चलिए आगे देखते हैं, सैन्य प्रशासन देखेंगे हम लोग। तो सैन्य प्रशासन में देखेंगे मावल प्रदेश के सैनिक इनकी सेना में सबसे अधिक थे। पैदल सैनिक को पायक कहा गया है। और शिवाजी का सबसे मजबूत पक्ष अस्थायी सेना था, जिसको पागा कहा गया। तो जो मावल प्रदेश था, मावल प्रदेश में से जो मावल प्रदेश के लोग थे उन्हीं को सबसे ज्यादा इसमें शामिल किया गया था और यही शिवाजी का एक मजबूत पक्ष भी था। और साथ में क्या था, इसने इन्होंने क्या अस्थायी सेना रखा जिसे क्या कहा गया? पागा कहा गया। याद रखिएगा अस्थायी सेना को क्या कहा गया? पागा कहा गया। यह अश्वरोही सेना होता था। इसमें अश्व मतलब घोड़ा, इसमें घोड़ा होता था, अश्वरोही सेना होता था, जिसको दो भागों में विभाजित किया गया था। तो इसे दो भागों में विभाजित किया गया था। देखिए पहला क्या हो गया, तो पहला हो जाएगा सिलाहदार। तो सिलाहदार वैसे सैनिक जिनको अश्व के साथ साथ सभी आवश्यक वस्तुओं की व्यवस्था स्वयं करना होता था। तो सिलाहदार जो उसमें था तो उसको अश्व के साथ साथ जो सभी आवश्यक वस्तु होता था तो उसे खुद स्वयं क्या व्यवस्था करना होता था, जिसको सिलादार कहते थे। और दूसरा था बरगीर। तो ऐसे सैनिक जो अश्व के साथ साथ सभी आवश्यक वस्तु की व्यवस्था सरकार की तरफ से ग्रहण करता था, उसे वर्गीर कहा गया। तो एक हो गया सलाह सिलाहदार और दूसरा क्या हो गया वर्गीर। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिवाजी ने तोपों और गोला, तोप और गो, तोप और गोला बारूद फ्रांसीसियों से प्राप्त किया। तो शिवाजी को जो तोप और गोला कहां से प्राप्त होता है, तो ये फ्रांसीसियों से प्राप्त होता है। इन्होंने जंजीरा द्वीप जो अरब सागर में स्थित है, सिद्धियों से मुकाबला, सिद्धियों से मुकाबला करने के लिए दरिया सरंग के नेतृत्व में एक जलबेड़ा का गठन किया था। तो देखिए इन्होंने क्या जंजीरा द्वीप अरब सागर में स्थित सिद्धियों से मुकाबला करने के लिए दरिया सरंग के नेतृत्व में एक जलबेड़ा का गठन किया था। तो शिवाजी का जो जलबेड़ा है मुंबई के समीप कोलाबा में स्थित है। तो शिवाजी का जो जलबेड़ा है कहाँ है? मुंबई के कोलाबा में स्थित है। शिवाजी ने अपने सभी अधिकारियों को वेतन में भूमि के बदले नगद वेतन देने की व्यवस्था को लागू किया था। राजस्व प्रशासन देखेंगे, राजस्व प्रशासन क्या है? तो देखिए शिवाजी ने अन्नाजी दत्तों के नेतृत्व में, शिवाजी ने अन्नाजी दत्तों के नेतृत्व में भूमि का पैमाइश कराया। प्रारंभ में शिवाजी ने 33 प्रतिशत कर वसूल किए, जिसके बाद बढ़ाकर 40 प्रतिशत कर दिया। भूमि के पैमाइश के लिए शिवाजी ने काठी या मानक छड़ी का प्रयोग किया, जो 20 काठी बराबर एक बीघा होता था। तो 20 काठी बराबर एक बीघा, तो शिवाजी के द्वारा ये क्या एक मानक बनाया गया था, काठी या मानक छड़ी। चौथ, चौथ क्या था? तो देखिए यह आय का सबसे प्रमुख स्रोत था, जो मुगल क्षेत्र या पड़ोसी क्षेत्र से एक बटा चार वसूल किया जाता था। तो चौथ कितना वसूल किया जाता था? तो वन फोर्थ वसूल किया जाता, मुगल क्षेत्र या अपने शिवाजी के जो पड़ोसी क्षेत्र से ये वसूल किया जाता था। फिर दूसरा है सरदेशमुखी। तो शिवाजी मराठा साम्राज्य के सरदेशमुख थे।
इसलिए मराठों से उनकी आय का, तो मराठों से उनकी आय का 10% वार्षिक कर के रूप में वसूल करते थे। तो सरदेशमुखी ये मराठा से लिया जाता था 10%। आगे देखते हैं, अब देखेंगे प्रांतीय प्रशासन। तो हम लोग केंद्रीय प्रशासन देख लिए, तो प्रांतीय प्रशासन में देखते हैं। तो प्रांतीय प्रशासन, शिवाजी ने प्रशासनिक सुविधा के लिए अपने विशाल साम्राज्य को तीन प्रांतों में विभाजित किया था, जिसको स्वराज कहा गया। यह प्रांत और उसके अधिकारी निम्नलिखित है। तो प्रांत इधर हो गया, इधर इसके अधिकारियां। तो जो उत्तरी प्रांत था तो वहां का जो अधिकारी था कौन? मोरो त्र्यंबक पिंगले। मोरो त्र्यंबक पिंगले था उत्तरी प्रांत का अधिकारी। और दक्षिणी प्रांत का कौन था अधिकारी? अन्नाजी दत्तो। और दक्षिणी पूर्वी प्रांत के दत्तोजी त्र्यंबक, दत्तोजी त्र्यंबक। शिवाजी के राज्य को स्मिथ ने डाकू राज कहा। तो शिवाजी के राज्य को जो स्मिथ है इतिहासकार, उसने क्या कहा? डाकू का राज कहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म। तो उपयुक्त वर्णन से शिवाजी या मराठा प्रशासन के बारे में हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिल जाता है। शिवाजी के उत्तराधिकारी, तो देखिए 1680 से 1848। शिवाजी के मृत्यु के बाद छत्रपति के रूप में निम्नलिखित लोगों ने शासन व्यवस्था का संचालित किया, जिसको संक्षिप्त में हम लोग देखेंगे। संभाजी, जैसे ही शिवाजी की मृत्यु होते हैं तो कौन? संभाजी उनके पुत्र छत्रपति बनते हैं। तो संभाजी 1680 से लेकर सोलह इसी समय औरंगजेब के पुत्र अकबर ने विद्रोह करते हुए स्वयं को मुगल बादशाह घोषित कर दिया था। जब सैन्य अभियान किया गया तब अकबर भागकर संभाजी के पास चला गया। तो संभाजी ने उज्जैन के प्रसिद्ध विद्वान कवि कलश को अपना संरक्षण नियुक्त किया। तो संभाजी के दरबार में कौन भाग चला आता है? उसके तो औरंगजेब के पुत्र जो अपने आप को क्या घोषित कर देता है मुगल बादशाह, और वो अकबर द्वितीय जो किसके दरबार में आ जाएगा? संभाजी के दरबार में आ जाएगा। अब देखिए, संभाजी ने उज्जैन के प्रसिद्ध विद्वान कवि कलश को अपना संरक्षण नियुक्त किया था। औरंगजेब ने इस्लाम धर्म स्वीकार करने का प्रस्ताव रखने का प्रयास किया। बदले में किसको? संभाजी को। बदले में संभाजी ने उसकी पुत्र जीनत उल निसा से, जीनत उल निसा से विवाह का प्रस्ताव रख दिया। बोला ठीक है, हम इस्लाम तो धर्म कबूल कर लेंगे, लेकिन अब अपने क्या बेटी से मुझे मेरा विवाह कर दो।
तो फिर क्या करता? तो देखिए, परिणाम स्वरूप औरंगजेब के आदेश पर संभाजी की हत्या कर दिया गया, जिसे मराठा के इतिहास में बर्बर हत्याकांड कहा गया। तो ये बर्बर हत्याकांड कहा गया इतिहास में। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है राजा राम, सोलह सौ नवासी से लेकर सत्रह सौ ईस्वी में इनका शासन है राजा राम को। संभाजी के पुत्र साहूजी, संभाजी के पुत्र साहूजी औरंगजेब के कैद में था, इसलिए राजा राम को छत्रपति घोषित किया गया। राजा राम ने प्रतिनिधि नामक एक नए पद का सृजन किया, सृजन किया और साहू के प्रतिनिधित्व के रूप में शासन व्यवस्था को संचालित किया। तो देखिए, क्योंकि संभाजी के पुत्र शाहू जी उस समय औरंगजेब के कैद में था, तो उस समय क्या होता मराठा में, तो राजा राम क्या एक छत्रपति अपने आप को घोषित किया, इसलिए राजा राम को छत्रपति घोषित किया कि अपने आप को वो नहीं, अपने आप को खुद नहीं किया, उसके जो और भी लोग थे वो सब किया। तो राजा राम ने एक प्रतिनिधि नामक एक अलग प्रतिनिधि, मतलब अपने आप को वो शासक नहीं कहा, वो एक प्रतिनिधि अपने आप को कहा, मराठा का प्रतिनिधित्व का एक पद बनाया और साहू जी के प्रतिनिधि के रूप में शासन व्यवस्था पर संचालित किया, और ये गद्दी पे भी नहीं बैठता। देखिए, राजा राम ने रायगढ़ से राजधानी परिवर्तित करके सतारा में स्थापित किया। तो राजा राम ने रायगढ़ से राजधानी परिवर्तित करके कहाँ स्थापित किया? सतारा में स्थापित किया। और राजा राम एकमात्र छत्रपति हैं जो कभी भी गद्दी पर आसीन नहीं हुए। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर बीच में एक आता है ताराबाई। ताराबाई 1700 से लेकर 1707, राजा राम की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी ताराबाई एक छोटे से बालक शिवाजी द्वितीय को छत्रपति घोषित करके स्वयं संरक्षिका बन गई और शिवाजी के बाद ताराबाई ने सभी खोए हुए मराठा क्षेत्र को वापस प्राप्त कर लिया। तो ताराबाई काफी महत्वपूर्ण उस समय थी। देखिए, मराठा के इतिहास में ताराबाई सबसे योग्य और महत्वपूर्ण महिला थी। 1707 ईस्वी में खेरा के युद्ध, 1707 ईस्वी में खेरा का युद्ध में साहू से पराजित हो गई और संधि शर्त के अनुसार अब ताराबाई और उनका परिवार कोल्हापुर चला गया। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं साहू जी। तो साहू जी औरंगजेब से क्या, औरंगजेब के कैद से छूट के चला आता है, फिर वो यहाँ पे शासन करेंगे। तो साहू जी 1707 से लेकर 1748 मुगल बादशाह बहादुर शाह प्रथम, मुगल बादशाह बहादुर शाह प्रथम हम लोग ने देखा था जब उत्तर मुगल कालीन पढ़ रहा था तो क्या देखा था, बहादुर शाह प्रथम ने इसको कैसे मुक्त कर दिया, किसको, तो साहू जी को। तो इनको कैसे मुक्त कर दिया।
मुक्त कर दिया। परिणाम स्वरूप ताराबाई के साथ संघर्ष हुआ, जिसमें धन्नाजी जाधव साहू, धन्नाजी जाधव साहू की तरफ से शामिल हुए थे और खेरा के युद्ध में ताराबाई पराजित हो गई। इस प्रकार साहू जी को छत्रपति घोषित किया गया। इसके समय में 1719 में सैयद बंधुओं ने, तो साहू जी के समय में क्या 1719 में सैयद बंधुओं ने संधि किया। इसी समय में सैयद बंधुओं ने क्या करता है, फर्रुख सियार के मिलकर क्या, साहू जी से, साहू जी के साथ मिलकर फर्रुख सियार की हत्या भी कर देता है। कौन? सैयद बंधु और साहू जी महाराज के साथ मिलकर। तो देखिए फिर आता है रामराज, राम राजा, राम राजा पहले राजा राम फिर राम राजा, 1748 से लेकर 1777 इनके समय में पेशवा का पद वंशानुगत, वंशानुगत हो गया। इसी के समय में 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। तो पानीपत का तृतीय युद्ध किसके समय में हुआ? राम राजा के समय में हुआ। इसी के समय में शाह आलम द्वितीय को औरंगजेब के कैद से मुक्त, औरंगजेब ने अंग्रेज, अंग्रेज से, अंग्रेज के कैद से मुक्त कराया और पुनः दिल्ली पर गद्दी पर इसको बैठाया गया। तो देखिए राम राजा 1748 से 1777 इसका शासनकाल रहा और इसके समय में पेशवा का जो पद था वंशानुगत हो गया और इसी के समय में 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध होता है और इसी के समय में शाह आलम द्वितीय को औरंग, और क्या औरंगजेब क्या अंग्रेजों के कैद से मुक्त कराकर पुनः दिल्ली पर बैठाया गया। फिर है साहूजी द्वितीय। साहूजी द्वितीय 1777 से लेकर 1808, इसने लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर दिया और अंग्रेजों के अधीन हो गया। तो साहू द्वितीय क्या करता है, ये लॉर्ड वेलेजली द्वारा जो सहायक संधि था उस पर यह हस्ताक्षर कर देता है और अंग्रेजों के अधीन हो गया। प्रताप सिंह 1818 से लेकर 1808 से लेकर अठारह यह नाम मात्र के छत्रपत, छत्रपति थे और क्या अंग्रे, अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने इन पर पूर्ण रूप से नियंत्रण स्थापित कर लिया था। तो प्रताप सिंह नाम मात्र के छत्रपति था। चलिए आगे बढ़ते हैं। साहूजी अप्पा, साहूजी अप्पा साहिब। तो देखिए साहूजी अप्पा साहिब ये अंतिम छत्रपति होंगे।
शाहजी अप्पा साहिब अठारह से 1848 यह अंतिम छत्रपति थे। कौन? शाहजी अप्पा साहिब अंतिम छत्रपति थे। लॉर्ड डलहौजी ने विलय का सिद्धांत के अंतर्गत 1848 1848 में सर्वप्रथम सतारा को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। इस प्रकार सतारा को मिलने के बाद शिवाजी का वंशज और उनके द्वारा स्थापित राज्य 1848 में समाप्त हो गया। तो शिवाजी का जो क्या मराठा साम्राज्य जो स्थापना होता, देखा जाए तो ये 1848 में आते आते कंप्लीट रूप से क्या हो गया, समाप्त हो गया। अर्थात ये औरंगजेब अंग्रेज में क्या करता, अंग्रेज अपने अधीन कर लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है पेशवा। पेशवा क्या था? एक पद था जो प्रधानमंत्री का पद था उस समय। तो पेशवा मराठा के उत्कर्ष शिवाजी के बाद पेशवाओं के अधीन हुआ और इन्हीं लोगों के काल में मराठा का पतन भी हो गया। कुछ महत्वपूर्ण पेशवाओं का नाम निम्नलिखित है। तो सबसे पहला जो पेशवा है बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ 1713 से 1720 के बीच इनका रहा समय। तो पेशवा का पद ये कब से कब रहे? 1713 से लेकर 1720। यह महाराष्ट्र के चितपावन, यह महाराष्ट्र के चितपावन ब्राह्मण कुल से संबंधित थे। यह भू राजस्व के बहुत बड़े विशेषज्ञ थे, इसलिए साहू जी ने इनको अपनी सेवा में शामिल किया। इनकी योग्यता से प्रभावित होकर सेनाकर्ता के पद पर आसीन कर दिया और यह पद सेनापति के ऊपर का पद माना गया। और 1713 ईस्वी में साहू जी ने इनको अपना पेशवा नियुक्त कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनके समय में सैयद बंधुओं के साथ, इनके समय में सैयद क्या बालाजी विश्वनाथ के समय में क्या होता, सैयद बंधुओं के साथ एक संधि किया गया जिसमें इसे पेशवा ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। तो जिसमें इस पेशवा ने सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। संधि शर्त के अनुसार पंद्रह हजार सैनिकों को सैनिकों की सहायता देने की बात शामिल किया गया और चौथ और सरदेखमुख वसूलने की बात भी शामिल किया गया था। एक दूसरे की सहायता करना और बाहरी आक्रमण के समय एक दूसरे की सहायता करना भी इसमें शामिल किया गया था। इसलिए इस संधि को मराठा का मैग्ना कार्टा अर्थात महाअधिकार कहा गया। तो एक संधि किया गया क्या सैयद बंधुओं के साथ और पेशवा के साथ में, तो इसे इस संधि को क्या कहा गया, पेशवा मराठा का क्या मैग्ना कार्टा कहा गया। आगे बढ़ते हैं, बाजीराव प्रथम। चलिए अब हम लोग देखेंगे बाजीराव प्रथम।
1720 से लेकर 1740 यह सबसे योग्य पेशवा थे, यह सबसे योग्य पेशवा थे। इनको लड़ाकू पेशवा कहा गया। तो किन्हें लड़ाकू पेशवा कहा गया? तो बाजीराव प्रथम। कौन बाजीराव प्रथम? वही बाजीराव मस्तानी वाले बाजीराव प्रथम। शिवाजी और ताराबाई के समान इन्होंने मराठा साम्राज्य का विस्तार किया। तो शिवाजी और ताराबाई के समान इन्होंने मराठा साम्राज्य को विस्तार किया। बाजीराव प्रथम के द्वारा साहू जी को संबोधित करते हुए प्रसिद्ध कथन है। तो बाजीराव के द्वारा साहू जी, साहू जी को संबोधित करते हुए संबोधित एक साहू जी से बात कर रहे थे, उसी में एक प्रसिद्ध कथन है जो बाजीराव साहू जी से कहते हैं क्या कि आओ हम इस पुराने वृक्ष के खोखले तने पर प्रहार करें और शाखाएं तो स्वयं गिर जाएगी और हम लोग मराठा पताका को कृष्णा से लेकर अटक तक फहरा देंगे। तो इसी के जवाब में साहू जी कहते हैं कि आप योग पिता के योग पुत्र हैं, निश्चित रूप से इस कार्य को संपन्न कर सकते हैं। बाजीराव प्रथम ने गुजरात और मालवा के साथ बाजीराव प्रथम ने गुजरात और मालवा के साथ बुंदेलखंड को भी जीत लिया और बुंदेलखंड की विजय इनकी सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। और बुंदेलखंड की जो राजकुमारी थी मस्तानी के साथ बाजीराव का प्रेम संबंध था और इतिहासकारों के अनुसार वह प्रशासन में भी हस्तक्षेप करती थी, इसलिए इतिहासकार में क्या इतिहास में बाजीराव प्रथम की आलोचना किया गया। तो जो जो, जो इतिहास में प्रेम कर रहा है सब इतिहासकार उसको क्या कर रहा है, उसका आलोचना कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस पेशवा ने शिवाजी के बाद कौन बाजीराव प्रथम क्या करता है, देखिए इस पेशवा ने शिवाजी प्रथम ने शिवाजी ने बाजीराव प्रथम शिवाजी के बाद गोरिल्ला युद्ध पद्धति छापामार युद्ध प्रणाली का सबसे अधिक प्रयोग किया था। इसने हिंदू पद पातशाही का सबसे अधिक विस्तार किया था और हिंदू पद पातशाही शिवाजी के द्वारा स्थापना किया जाता है, जबकि विस्तार कौन बाजीराव प्रथम करता है सबसे ज्यादा। इसने अपनी शक्ति को प्रदर्शित करते हुए मोहम्मद शाह रंगीला मोहम्मद शाह रंगीला के समय दिल्ली पर आक्रमण कर दिया था। अब देखिए बालाजी बाजीराव, फिर आता है बाल, बालाजी बाजीराव 1740 से लेकर 1761। इनको इतिहास में नाना साहब कहा गया। तो नाना साहब किन्हें कहा जाता है? बालाजी बाजीराव को कहा जाता है नाना साहब। इनके समय में पेशवा का पद वंशानुगत हो गया। तो बालाजी बाजीराव के समय क्या हो गया, पेशवा का जो पद था वो अब वंशानुगत हो गया। इसी के समय में 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। चलिए आप थोड़ा देखते हैं आगे।
पानीपत का युद्ध हो गया, तृतीय युद्ध 1761 में। हम्म। तो यह अंतिम महत्वपूर्ण पेशवा था। इन्होंने छत्रपति के साथ 1750 में संगोला की संधि किया। परिणाम स्वरूप तो देखिए इस क्या करता, अंतिम महत्वपूर्ण पेशवा था। इन्होंने छत्रपति के साथ 1750 में संगोला की संधि किया। परिणाम स्वरूप पेशवा का पद वंशानुगत हो गया। तो जो छत्रपति का पद था वो समाप्त करके वो क्या पेशवा स्थापित कर दिया जाता। उसी में ये अंतिम पेशवा था और पेशवा का जो पद ये वंशानुगत हो जाएगा यहाँ पे। इसने हैदराबाद के निजाम को पराजित करके सत्रह सौ बावन में झलकी की संधि किया। परिणाम स्वरूप हैदराबाद का कुछ क्षेत्र इनको प्राप्त हुआ। तो झलकी की संधि कब होता है? सत्रह सौ बावन में। अब हम लोग देखेंगे पानीपत का तृतीय युद्ध के बारे में। चलिए, पानीपत का तृतीय युद्ध कब होता है? 14 जनवरी 1761 में। 14 जनवरी का हम लोग क्या मनाते हैं? मकर संक्रांति, दही चूड़ा। तो देखिए 14 जनवरी 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध होता है और यह युद्ध मराठा और ना, नादिर शाह का सेनापति अहमद शाह, तो देखिए उधर से कौन सा नादिर शाह था और उसका सेनापति कौन था? अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था, जिसमें मरा, मराठा क्या हुआ? मराठे पराजित हो गए। अहमद शाह अब्दाली अफगानी था। लूटपाट करने के उद्देश्य से यह आक्रमण किया गया था। इस युद्ध में मराठा तोपखाने का नेतृत्व, तो इस युद्ध में जो मराठा का तोपखाने का जो नेतृत्व कर रहा था कौन कर रहा था? इब्राहिम खां गार्दी कर रहा था। तो पानीपत का तृतीय युद्ध देखिएगा, अर्जुन कपूर का है पानीपत का तृतीय युद्ध, उसमें दिया गया है ये सब इब्राहिम गार्दी के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस युद्ध में मराठा की तरफ से वास्तविक सेनापति, तो पानीपत का जो तृतीय युद्ध था उसमें जो वास्तविक सेनापति था कौन था? सदाशिव राव भाऊ। जबकि नाम मात्र का जो सेनापति था कौन था? विश्वास राव भाऊ। इस युद्ध में कुशल नेतृत्व का अभाव, सीमित संसाधन, आम जनता की सहानुभूति प्राप्त नहीं होना और अहमद शाह अब्दाली की कुशल युद्ध नीति ने मराठा को क्या मराठों को पराजित कर दिया और इसी पराजय के कारण इस पेशवा की मृत्यु भी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आता है माधव नारायण राव। माधव नारायण राव 1761 से लेकर 1772 में पानीपत के तृतीय युद्ध के बाद मराठाओं की स्थिति को इस पेशवा ने सुधारने का प्रयास किया और ये काफी हद तक सफल भी होते हैं। कौन? माधव नारायण राव। लेकिन 1772 में इनकी मृत्यु आकस्मिक हो जाता है।
और इसके बारे में कहा जाता है क्या, पानीपत तृतीय, जो पानीपत का जो तृतीय युद्ध था, जितना क्षति इससे नहीं, पानी जितना क्षति पानी, आ, पानीपत के तृतीय युद्ध से नहीं हुआ, उतना क्षति हो जाता है किसके, माधव नारायण राव के आकस्मिक मृत्यु के कारण। और फिर आता है नारायण राव। नारायण राव 1772 से लेकर 1773, इसके समय में एक नए चरित्र रघुनाथ राव या राघवो, राघवो का उदय हुआ। राघोबा का उदय हुआ। देखिए नारायण राव सत्रह सौ बहत्तर तिहत्तर, इसके समय में एक नए चरित्र रघुनाथ राव या उनका क्या नाम था, राघोबा का उदय हुआ, जो इस पेशवा के चाचा थे। इन्होंने नारायण राव की हत्या कर दिया। और क्या करता है राघ, राघव, राघोबा, ये नारायण राव की हत्या कर देता है और अंग्रेज के शरण में चला गया। फिर माधव नारायण राव, फिर कौन आएगा, माधव नारायण राव द्वितीय, सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पंचानवे। नारायण राव की विधवा गंगाबाई ने जिस पुत्र को जन्म दिया उसी को माधव नारायण राव द्वितीय के नाम से पेशवा बनाया गया। प्रशासन को चलाने के लिए बारह व्यक्तियों का प्रशासनिक संगठन बनाया गया, जिसको बार भाई कहा गया। तो बारह व्यक्तियों का एक प्रशासनिक संगठन बनाया गया जिसको बार भाई कहा गया। इसने महादाजी, इसने महादी जी को, इसने महादी जी सिंधिया और नाना फडणवीस, और नाना फडणवीस क्या है, फड़, हाँ, नाना फडणवीस सबसे अधिक शक्तिशाली थे। तो इसके समय में कौन, महादाजी सिंधिया और नाना फडणवीस सबसे अधिक शक्तिशाली थे। नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था, तो नाना, नाना फडणवीस का जो मूल नाम था बालाजी जनार्दन भानु था। इनको मराठा का मैकियावेली कहा गया। इस पेशवा के समय मराठा साम्राज्य कई भागों में विभाजित हो गया था। तो इस समय मराठा का क्या हो गया, काफी डिवाइड हो जाता है। तो देखिए अलग अलग क्षेत्र अलग अलग क्या मराठा को मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सतारा, तो सतारा का जो क्षेत्र मिला किसे, ये छत्रपति के पास रहा, पूना का पेशवा के पास, कोल्हापुर का ताराबाई और ग्वालियर का क्षेत्र सिंधिया को, और बड़ौदा का क्षेत्र गायकवाड़ को, इंदौर का होलकर और नागपुर को भोसले। इसे याद रख लीजिएगा, ये मिलान करने में भी आ सकता कभी इस टाइप का। चलिए आगे बढ़ते हैं।
महादजी सिंधिया और नाना फडणवीस के नियंत्रण से ऊब कर इस पेशवा ने आत्महत्या कर लिया। जो द्वितीय था उसने आत्महत्या कर लेता है और इसके पूर्व राघोबा ने अंग्रेज के साथ संधि किया और इससे पहले अंग्रेज से संधि, इसके पहले भी संधि कर लेता है कौन? राघोबा। तो देखिए सूरत की संधि होता है सत्रह सौ पचहत्तर में। यह संधि अंग्रेज और राघोबो के बीच, यह संधि किसके बीच होता है? सूरत की संधि 1775 में अंग्रेज और राघोबा के बीच होता है। राघोबा को पेशवा बनाने के बदले में बेसिन, सालसेट और थाने का थाने का अंग्रेजों ने क्षेत्र प्राप्त कर लिया। यही संधि युद्ध का कारण भी बनेगा। अब देखिए यही संधि जो बनेगा युद्ध का कारण, प्रथम अंग मराठा युद्ध। तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से सत्रह सौ बिरासी, सत्रह सौ बिरासी में सलवाई की संधि के द्वारा यह युद्ध समाप्त हुआ। तो सलवाई की संधि कब होता है याद रखिएगा सत्रह सौ बिरासी में, जिससे अंग क्या प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त होता है। संधि कराने में महादजी सिंधिया ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। पुरंदर की संधि, फिर होगा पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर में। यह संधि भी अंग्रेज और राघोबों के बीच हुआ। तो यह भी जो पुरंदर के जो संधि है अंग्रेज और राघोबा के बीच हुआ। इस संधि के अनुसार सूरत की संधि को रद्द किया गया, लेकिन अंग्रेजों ने बेसिन, सालसेट और थाने का क्षेत्र मराठा को वापस नहीं किया था। बाजीराव द्वितीय सत्रह सौ छियानवे में बाजीराव द्वितीय आएगा, सत्रह सौ छियानवे से लेकर अठारह सौ अठारह। यह अंतिम पेशवा था। यह रघुनाथ राव का पुत्र, तो यह राघव का पुत्र, यह रघुनाथ का पुत्र था। मराठा के पतन में सबसे अधिक जिम्मेवारी इसी इसी को माना गया। तो मराठा का जो पतन हुआ सबसे ज्यादा जो जिम्मेदारी किसके किसका था? तो बाजीराव द्वितीय का था, क्योंकि यह सबसे अयोग्य पेशवा था। ये योग्य नहीं था, लायक नहीं था उस। इसने जसवंत राव होलकर के भाई की हत्या कर दिया और अंग्रेजों के शरण में जाकर बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर कर दिया, जो युद्ध का कारण बना। फिर होता द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, किसके कारण? बाजीराव द्वितीय के कारण। 1803 से लेकर 1806, तो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध कब होता है? 1803 से 1806। इसमें मराठे संयुक्त रूप से शामिल हुए और 1803 में सुरजी अर्जन गांव की संधि होता और 1804 में देवगांव की संधि और 1806 में राजपुर घाट की संधि के द्वारा यह युद्ध समाप्त हो जाता है, द्वितीय अंग मराठा युद्ध।
फिर होगा तृतीय अंग मराठा युद्ध 1717 से 18 के बीच में होता है। देखिए इसमें क्या होगा, यह काल साम्राज्यवादी प्रवृत्ति के गवर्नर, तृतीय युद्ध में जो साम्राज्यवादी प्रवृत्ति के जो गवर्नर रहता है अंग्रेज का कौन, लॉर्ड हेस्टिंग का काल था। इसको सहायक संधि का विस्तार करने के लिए याद किया जाता। तो सहायक संधि का जो विस्तार करने के लिए किसे जाना जाता है, लॉर्ड हेस्टिंग को जाना जाता। तो मराठा के पूर्ण पतन कारण का श्रेय किसे दिया जाता है, तो मराठा का जो पूर्ण रूप से पतन करता है ये लॉर्ड हेस्टिंग करता है, तो इसी को श्रेय ये दिया गया है। सत्रह सौ, अ, अठारह सौ सत्रह ईस्वी में लॉर्ड हेस्टिंग ने बाजीराव द्वितीय के साथ ग्वालियर का संधि किया। तो लॉर्ड हेस्टिंग ने ग्वालियर का संधि किसके साथ किया, बाजीराव द्वितीय के साथ करता है। इस संधि शर्त के अनुसार बाजीराव द्वितीय ने मराठा संघ के अध्यक्ष पद को छोड़ दिया और बाजीराव द्वितीय अंतिम रूप से कोरेगांव, भीमा कोरेगांव का युद्ध होता है, एक बहुत महत्वपूर्ण युद्ध है इतिहास में। तो अंतिम रूप से भीमा कोरेगांव के युद्ध, भीमा कोरेगांव और अष्टी के युद्ध में पराजित हुआ तथा अमत्य समर के अपने आप को, सॉरी, आत्मसमर्पण कर देता है इसी में। तो भीमा कोरेगांव युद्ध जो काफी महत्वपूर्ण युद्ध लड़ा, इधर से अरंग-, अ, अंग्रेज की तरफ से कौन लड़ता है, तो अर-, जो अंग्रेज, अंग्रेज की तरफ लड़ता है आ, ये, आ, महार जाति के लोग लड़ता है भीमा कोरेगांव, जिसमें लगभग अंग-, अंग्रेज और इस महार जाति के लगभग देखा जाए तो 500-600 के आसपास सेना होता है, जिसमें से मराठा के लगभग 25 से अट्ठाईस हजार सेना को ये पराजित कर देता है। तो इसी रूप में क्या होता है, सबसे अंतिम जो देखा जाए तो ये अंत कर देता है, इस यही भीमा कोरेगांव के युद्ध में मराठा का पतन हो जाता है। और इसी के बाद क्या होता है, बाजीराव द्वितीय जो है ये आत्मसमर्पण कर देता है। परिणाम स्वरूप 1818 में कानपुर की संधि इनके साथ किया गया। संधि शर्त के अनुसार पेशवा को कानपुर के समीप बिठूर नामक स्थान पर भेज दिया गया और पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया। और अठारह सौ तिरपन में बिठूर में ही इनकी मृत्यु हो गया। किसका? बाजीराव द्वितीय का। इसने दुर्दंत, अ, अ, दुंदपंत नाना साहब को गोद लिया था। किसने? तो बाजीराव द्वितीय ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। मराठा क्या, मराठों के पतन का कारण, तो बहुत सारे कारण था, तो इनमें से कुछ को दिया गया। देखिए, तत्कालीन परिस्थितियों में कई कारण ने मिलकर मराठों का पतन का कारण बना। अयोग्य उत्तराधिकारी, सहानुभूति की कमी, कुशल नेतृत्व का अभाव और अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण। तो चलिए हम लोग कंप्लीट क्या कर लिए, हम लोग कभी कंप्लीट कर लिए इसका पूरा थ्योरी पार्ट। अब लोग हम लोग इसका क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, अब लोग पानी पी लीजिए तब तक। <laughs> काफ़ी लंबा हो गया वीडियो ना। चलिए अब हम लोग देखेंगे इसका क्वेश्चन देखेंगे।
फर्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी की जीवनी का नाम क्या है? तो शिवाजी का जो जीवनी का नाम क्या है, तो इनके जीवन जो बायोग्राफी लिखा गया है वखर लिखा गया, वखर। शिवाजी का जीवनी कौन सा है? तो वखर है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो, शिवाजी के धार्मिक गुरु समर्थ रामदास की ग्रंथ का नाम। तो शिवाजी के जो धार्मिक गुरु थे कौन थे? शिवाजी के धार्मिक गुरु थे समर्थ रामदास। तो इनकी जो ग्रंथ था कौन था? दस बोध। तो इनके द्वारा लिखा गया था दस बोध। <clears throat> शिवाजी के व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव किसका था? तो शिवाजी के व्यक्तित्व पर जो सबसे अधिक प्रभाव था उनके माँ का। तो उनकी माँ का, माँ जीजाबाई का था कि बचपन उनके माँ के साथ ही बीता, इसलिए काफी ज्यादा उनका प्रभाव उनकी माँ का रहा। शिवाजी के राजनीतिक गुरु और संरक्षक थे। तो शिवाजी के राजनीतिक गुरु और संरक्षक कौन थे? कौन देव, उनके दादाजी। शिवाजी का जन्म पूना के समीप हुआ था। कहाँ हुआ था? शिवाजी का जन्म पूना के समीप कहाँ हुआ था? शिवनेर में हुआ था। चलिए, शिवाजी ने सर्वप्रथम बीजापुर में कौन सी किला को जीता था? कौन सा किला जीत लेते हैं शिवाजी? तो तोरण का किला, तोरण का किला बीजापुर से जीतते हैं। और शिवाजी के उपलब्धियों में निम्न, निम्न सही है, तो इनमें से कौन सही है? कौन सा क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, शिवाजी की, शिवाजी की उपलब्धि में निम्न सही है। तो अफजल खां की हत्या सोलह सौ उनसठ में, शाइस्ता खां पर आक्रमण सोलह सौ तिरसठ में और सूरत की लूट सोलह सौ चौसठ में। तो उपयुक्त में से सभी हो जाएगा सही। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे, शिवाजी के संदर्भ में गलत पूछा गया, इसमें से कौन सा गलत दिया गया? तो देखिए, पहला पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में, आगरा की यात्रा सोलह सौ छियासठ में और सूरत की जो दूसरा बार जब लूट किया जाता है सूरत का कब? सोलह सौ सत्तर में। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा गलत दिया गया, तो इसमें से कोई नहीं हो जाएगा, इसमें से कोई भी गलत नहीं है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, पुरंदर की संधि द्वारा मराठों ने तेईस किला मुगलों को दे दिया, यह संधि किनके बीच हुआ? तो पुरंदर की संधि मराठा में क्या करता है, मराठा ने क्या करता है, अपना तेईस किला किसको दे देता है? यह मुगल को दे देता है। तो यह संधि किसके बीच होता है? तो यह संधि होता है शिवाजी और मुगल की तरफ से, कौन था? तो जयसिंह। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नाना फडणवीस का बचपन का नाम। तो नाना फडणवीस का जो मूल नाम या बचपन का नाम क्या था? Balaji Janardan Bhanu. Option number C हो गया।
इसमें पूछ रहा है गलत, इसमें से कौन सा गलत दिया गया? तो पहला देखते हैं, शिवाजी के आठ प्रधान, आठ मंत्री जिसे अष्ट प्रधान कहा गया, बिल्कुल ये सही है। पेशवा प्रधानमंत्री को कहा गया था और सुमन विदेश मंत्री, तो इनमें से कोई नहीं, इसमें से कोई भी गलत नहीं दिया गया। गोरिल्ला युद्ध पद्धति, छापा मार युद्ध, युद्ध प्रणाली के प्रवर्तक शिवाजी के बाद इसका सबसे अधिक विकास किसने किया था? तो गोरिल्ला युद्ध पद्धति को शिवाजी के बाद जो, जो किया सबसे ज्यादा विकास ये बाजीराव प्रथम ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। औरंगजेब ने, क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे, औरंगजेब ने शिवाजी को जयपुर भवन में कैद कर दिया। यह भवन कहाँ स्थित है? तो जयपुर भवन कहाँ है? तो ये आगरा में है। जयपुर भवन कहाँ है? ये आगरा में है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। शिवाजी को पराजित करने के लिए औरंगजेब ने सोलह सौ पैंसठ में निम्न में से किसे भेजा था? तो शिवाजी को पराजित करने के लिए किसे भेजा था औरंगजेब ने? ये जय सिंह को भेजा था। पंद्रह का क्या हो जाएगा? पंद्रह का सी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे। मराठा के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण महिला जो सत्रह सौ ईस्वी में गद्दी पर आई, तो वह कौन थी? ताराबाई। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान किया? तो शिवाजी को जो राजा की उपाधि देता है वो कौन? ये औरंगजेब के द्वारा दिया गया था। और सोलह सौ चौहत्तर में, सोलह सौ चौहत्तर में राजधानी रायगढ़ में शिवाजी के राज्याभिषेक काशी या बनारस के जो पुरोहित थे, कौन था जो करवाया था? ये कौन? ये पंडित गंगा भट्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी। चौथ, तो चौथ क्या था? ये एक, एक प्रकार का टैक्स था जो, जो शिवाजी द्वारा पड़ोसी राज्यों से वसूल किए जाने वाला वन फोर्थ टैक्स लिया जाता था। आगे बढ़ते हैं। लड़ाकू पेशवा किसे कहा गया? तो लड़ाकू पेशवा कहा गया था किसे? लड़ाकू पेशवा बाजीराव प्रथम को लड़ाकू पेशवा कहा गया था। प्रथम, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि द्वारा समाप्त हुआ? तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि द्वारा समाप्त होता है? ये सलवाई के संधि से समाप्त होता है सत्रह सौ बिरासी में। चलिए इसका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का क्या हो जाएगा? आंसर सी हो जाएगा, सलवाई का संधि सत्रह सौ बिरासी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखेंगे।
पानीपत के तृतीय युद्ध 1761 होता है पानीपत का तृतीय युद्ध के संदर्भ में सही कौन सा है? देखिए, अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं को पराजित किया या हराया। इस युद्ध में मराठा का वास्तविक सेनापति सदाशिव राव भाऊ था, बिल्कुल सही है। दूसरा, इसमें मराठा तोपखाना का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो इब्राहिम खां गार्दी ने किया था। तो इसमें से सभी सही है पानीपत के तृतीय युद्ध के संदर्भ में। क्वेश्चन नंबर 23 देखेंगे, अंतिम छत्रपति और पेशवा। तो अंतिम छत्रपति कौन था? शाहजी अप्पा साहिब। और अंतिम जो पेशवा था बाल, आ, बाजीराव द्वितीय। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। चलिए आगे देखें क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 है, किसने शिवा, किसने शिवाजी राज को डाकू राज कहा? तो किसने कहा था शिवाजी राज को डाकू का राज? ये कहा था स्मिथ, ये इतिहासकार ने ये कहा था शिवाजी राज को डाकुओं का राज। शिवाजी ने तोप और गोला बारूद किससे प्राप्त किया था? तो शिवाजी तोप और गोला जो प्राप्त किया था कहाँ, किससे? ये फ्रांसीसियों से प्राप्त किया था। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। किस, आ, किसके समय में पेशवा का पद वंशानुगत हो गया था? तो किसके समय में पेशवा का पद वंशागुण, वंशानुगत हो गया था? ये हो जाता बा, बालाजी बाजीराव के समय में। क्या ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 27, किसने सतारा को राजधानी बनाया? तो किसने सतारा को राजधानी बनाया था? ये बनाया गया था किसके द्वारा? संभाजी, राजा राम या साहू जी। तो ये राजा राम के द्वारा बनाया गया था। तो, तो 27 का क्या हो जाएगा? 27 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छत्रपति और मराठा कुल बतंबा की उपाधि किसने धारण किया? तो छत्रपति और मराठा कुल बतंबा की जो उपाधि किसे मिला था? यह राज्याभिषेक के दौरान दिया जाता, किसे? शिवाजी को मिला था। क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे। शिवाजी का नौसेना जलबेरा स्थित था, तो कहाँ है? यह मुंबई में कोलाबा में स्थित है शिवाजी का जलबेरा। शिवाजी के अस्थाई सेना को क्या कहते थे? तो शिवाजी का जो अस्थाई सेना था उसे कहा गया क्या? पागा कहा गया। Option number B. Question number 30 देखेंगे। शिवाजी के राजस्व प्रशासन के संदर्भ में सही, तो राजस्व प्रशासन में देखा पूछा गया है, इसमें क्या सही है? तो पहला देखिए, कर 30 से 40 परसेंट लेते हैं। हाँ, जो टैक्स था कितना था? 33 परसेंट से लेकर 40 परसेंट तक था। और भूमि के माप के लिए मानक छड़ी काठी का प्रयोग करते थे।
और सरदेशमुखी कर कितना था? तो दस प्रतिशत था। तो इसमें से सभी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। निम्न में से नाना साहेब किनको कहा जाता था? तो किसे कहा जाता था नाना साहेब? विश्वनाथ को या बालाजी बालाजी बाजीराव को? तो किसे कहा जाता था? बालाजी बाजीराव। तो थर्टी टू का क्या हो जाएगा? थर्टी टू का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, मराठा के मकैया बेली किसे कहा? तो मराठा मराठों के जो मकैया बेली कहा गया किसे? नाना फडणवीस को कहा गया। सुमेल में सही पहचानिए, तो देखिए इसमें कौन सा सुमेल करना कौन सा सही है? तो सिंधिया ग्वालियर में, हाँ ये वंश है, इसका राज कौन सा मिल गया था, कौन सा क्षेत्र दिया गया था? तो सिंधिया कहाँ था? ग्वालियर में, गायकवाड़, बड़ौदा और भोसले नागपुर में। तो सभी सही दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी कितना, थर्टी फोर तक ही है क्या? और होगा, एक मिनट। हाँ क्वेश्चन नंबर, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखेंगे। <clears throat> पेशवाओं का संस्थापक कौन थे? पेशवाओं का संस्थापक कौन था? तो पेशवा का संस्थापक था बालाजी विश्वनाथ। क्या हो जाएगा ऑप्शन थर्टी फाइव का option number, option number first हो जाएगा। पानीपत के तृतीय युद्ध को किस लेखक ने अपनी आंखों से देखा था? तो इसे देखा था पंडित काशी राज ने देखा था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर अंतिम है कौन सा? थर्टी, थर्टी सेवन, मराठा का इतिहास किसने लिखा था? तो मराठा का इतिहास, मराठों का इतिहास जो लिखा गया था किसके द्वारा ये लिखा गया था? ये ग्रांट डफ के द्वारा लिखा गया था। ठीक है, चलिए हम लोग कंप्लीट कर लिए। क्या देख रहे थे? मराठा साम्राज्य का देख लिए थे हम लोग। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सिख, आ, सिख साम्राज्य देखेंगे। ठीक है दोस्तों, हम लोग कंप्लीट कर लिए। क्या क्या कंप्लीट कर लिए? तीन वीडियो हम लोग कंप्लीट कर लिए। पहला जो फर्स्ट था हमारा वो था आ, ये क्या था? यूरोपीय कंपनी का आगमन। दूसरा फिर हम लोग ने देखा था क्या? उत्तरकालीन मुगल वंश। फिर आज हम लोग देखा मराठा साम्राज्य। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे सिख साम्राज्य, सिख युद्ध के बारे में देखेंगे। उसमें सिख, सिख के जो दसवें गुरु वगैरह थे हम लोग उसमें चर्चा करेंगे। ठीक है, वीडियो अच्छे लगे तो आप लोग जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, आ, वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। चलिए, कितना देर हुआ?